हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE में। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों से रिलेटेड सही, सटीक एवं संपूर्ण जानकारी आपको देते हैं। तो किसी भी प्रकार की दवा की जानकारी चाहिए तो एक बार हमारे इस चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन THROMBOPHOB OINTMENT के बारे में। जी हाँ, ये जो THROMBOPHOB OINTMENT है खासकर कब इस्तेमाल की जाती है? जब आपके शरीर में खून का थक्का वगैरह बन जाता है, नसों के में सूजन होगा, नसों में जो दर्द होता है, और जब इंजेक्शन लगाते हैं इंट्रामस्कुलर तो वहाँ पे गांठ बन जाती है। सुई वाला जगह जो होता है ना, वहाँ पे गांठ बन जाना, सूजन बन जाना, दर्द होना, मेनली जो आपका ब्लड क्लॉट हो जाता है उसी गांठ को, उसी क्लॉटिंग को डिसॉल्व करने के लिए ये THROMBOPHOB OINTMENT दिया जाता है और इसका बहुत ही बेहतरीन असर देखने को मिल जाता है। तो आज हम बात करेंगे इस ऑइंटमेंट के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट क्या-क्या चीजें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहां-कहां देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस ऑइंटमेंट की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस न होने पाए। जी हाँ, THROMBOPHOB OINTMENT के अंदर अगर हम मेन कंपोजिशन की बात कर लें तो इसमें दो चीज मिली होगी। सबसे पहला है हेपेरिन जो कि 50 IU यानी कि 0.015 mg मिला होगा, और बेंजिल निकोटिनेट जो कि 2 mg के अमाउंट में इसमें मिला हुआ होगा। Zydus Cadila health care limited जो कि एक बहुत ही अच्छी कंपनी है, वो इसे बनाती है। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं और 20 ग्राम के ऑइंटमेंट की ट्यूब की कीमत एक सौ तीस रुपए के आसपास मिल जाती है। अब हम इसके उपयोग की बात कर लें तो ये मेनली आपको थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस यानी एक ऐसी समस्या होती है जब आपके नसों वगैरह में क्या होता है, खून जम जाता है, गांठ बन जाता है, खून बहुत ज़्यादा बनेगा तो वहाँ पे सूजन भी होगा, दर्द भी होगा, सुई लगती है तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा गांठ हुआ, दर्द हुआ, या किसी कारण से जैसे हाथ वाथ दब जाता है दरवाजे में या चौखट में तो कभी-कभी नहीं खून का थक्का जम जाता है, वहाँ पे खून बहेगा नहीं, वहाँ पे लाल लाल हो जाएगा, खून का थक्का जम जाएगा, देखे होगे। तो उसी जगह से जो आपका खून का थक्का बन रहा है, जो क्लॉटिंग हो रही है, उसी क्लॉटिंग को डिसॉल्व कर देता है। चाहे वो नसों, नस के अंदर तो नहीं करेगा, लेकिन जो आपका स्किन का जो नीचे वाली लेयर होती है सुपरफिशियल, वहां पे कोई चीज है तो वहां पे आप इसे लगा सकते हो और वो जो गांठ है, क्लॉट है, वो आपका डिसॉल्व हो जाएगा, खून आपका डिसॉल्व कर देगा। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे करेगा और आपका जो थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस है वही आपका वेन के अंदर इन्फ्लामेशन वगैरह हो जाता है ब्लड क्लॉट के द्वारा, उसी में आपका उपयोगी साबित होगा। फिर हम बात करेंगे इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम करने का तरीका क्या है। दो अलग-अलग कंटेंट है, दोनों का अपना अपना रोल होता है। हेपेरिन की बात कर लें तो एक तरह से एंटीकोगुलेंट है, एंटीकोगुलेंट मेडिकेशन है जो कि आपके कोगुलेशन के कोफैक्टर को प्रिवेंट करता है, यानी कि जो थ्रोम्बिन है, फाइब्रिन है, इसको क्या करता है, करेक्ट ब्लॉक कर देगा, इसको वहाँ पे को फैक्टर को वर्क करने ही नहीं देगा, जिससे आपका क्लॉटिंग फैक्टर वगैरह जो होता है वो आपका क्लॉट बना नहीं पाएगा, तो आपका एंटीकोगुलेंट अपना थक्के को डिसॉल्व कर देगा। इससे आपका जो हेपेरिन अल्टीमेटली क्या होता है, ब्लड क्लॉट को बनने ही नहीं देगा। इस प्रकार से हेपेरिन वर्क करेगा। बेंजिल निकोटिनेट की बात कर लें तो ये एक तरह से वैसोडाइलेटर है, जो कि आपके वैसो यानी कि जो वेन्स होती हैं, वेसल्स होती हैं, उनको डायलेट करता है, खोलता है, तो आपका जो ब्लड है अच्छे से फ्लो होगा। हेपेरिन का ऑब्जॉर्प्शन को भी आपका लोकली इन्हांस कर देंगी, जिससे हीलिंग प्रोसेस बढ़ जाएगी और आपका जो पेन है, जो सूजन है, जो गांठ है, वो जल्दी ठीक हो जाएगा, ब्लड का फ्लो बन जाएगा। इस प्रकार से इसके काम करने का तरीका हुआ। फिर हम बात करेंगे इसके डोजेस, सही डोज क्या होना चाहिए। देखिए सही डोज तो आपके डॉक्टर के हिसाब से रहेगा तो ज़्यादा सही है, क्योंकि वो आपकी कंडीशन के हिसाब से आपको डोज बताते हैं, वैसे आपको लगाना पड़ता है। वैसे कॉमनली जहां भी आपका थक्का जमे, जहां भी आपको दिक्कत लगे, थोड़ा सा जेल लगाना है और वो आप कोशिश कीजिए जो कट what है ना, कट पे ना लगाइए, क्योंकि कट पे लगाओगे कोई फ़ायदा नहीं है। जहाँ क्लॉट हुआ है वहाँ पे लगाइए, अच्छा असर दिखेगा। दो से तीन बार इसको लगाओगे तो बहुत बेहतरीन रिजल्ट इसका देखने को मिल जाएगा। फिर बात करेंगे प्रिकॉशन, क्या सावधानियां रखनी है। तो जितना भी डोज बताया जाए कभी भी खुद से ज़्यादा ना लगाएं, बच्चों की पहुंच से दूर रखें, रब या मसाज ना करें, हल्के से अप्लाई कर दें। इस्तेमाल करने से पहले लेबल का डायरेक्शन भी अच्छे से जरूर पढ़ना है। बात करेंगे इसके साइड इफेक्ट। साइड इफेक्ट वैसे तो जल्दी नहीं आता, लेकिन अगर आप सही तरीके से यूज़ नहीं किए तो जैसे आपका इचिंग हो गया, रेडनेस हो गया, या थोड़ा सा बर्निंग सेंसेशन हो सकता है, जो कि रेयर है, जल्दी नहीं आएगा। सो, ये था आपका Thrombophob ऑइंटमेंट, जो कि आपके जो नसों वगैरह में या ब्लड का क्लॉट हो जाता है, सुई जब लगती है वहाँ गांठ हो जाता है, क्लॉट बन जाता है, वहाँ पे दर्द होता है, सूजन होता है, इन सारी समस्याओं को ट्रीट करने के लिए बनाया गया है। इस ऑइंटमेंट की जानकारी आपको कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला ऑइंटमेंट किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में लिखते जाइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अन्य मेडिसिन की information के साथ। तब तक के लिए thank you so much, all the very best.